यह कुछ अपरेशन के बारे में आज के क्लाष्म अपरेस हम सिखेंगे कि अगर हमें हमारे document में किसी भी text को select करना हो तो कैसे select कर सकते हैं उस selected text को अगर हमें delete करना हो तो delete कैसे कर सकते हैं और उसके पाद अगर हमें drag-and-drop operation perform करना हो या थि ये drag-and-drop operation क्या होता है उसके बारे में भी आज की class में हम discuss करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं discussion और सबसे पहले जानते हैं how can we select the text in our document, हम कैसे text को select कर सकते हैं, right, देखो, तो यहां पे suppose एक line लिखा है, I am a good boy, तो इस particular line में अगर में select करना चाहता हूं किसको, इस particular line में यह second line है, इसमें मुझे select करना है good को, तो कैसे इसको हम select कर सकते हैं, पहले जिसको हमें select करना है, अपने mouse के pointer को लेके वहाँ पे हमें रखना है, जिस particular text को हमें select करना है, उस particular text के beginning में हमें हमारे mouse के pointer को लेके रखना है, और उसके बाद left click करना है, left click को पकड़ के रखना है, और उसके बाद क्या करना है, left click को कीज़ के लेना है वेच说 इन ऑक Created को हम सिलेक्ट करना चाहते ही में पहले माऊस के पॉयंटर को लेकर रखना है है कि कि वहां फिर लेप्ट क्लिक करना है और लेब क्लिक करके को फ़कड़ के रखना है वहाँ पर फिर अपने माउस को खीचना है ड्रैग करना है कहां तक ड्रैग करना है जहां तक हम सिलेक्ट करना चाहते हैं जहां तक सिलेक्ट करना चाहते हैं वहां तक ड्रैग करेंगे अगर ड्रैग करते करते ज़ादा select कर लेते हो फिर से mouse को back लेके धीरे धीरे पीछे पीछे लेके जाओगे तो automatically वो deselect भी हो जाएगा ओके पता चला how can we select the text in a document कैसे select कर सकते हैं पता चला तो सबसे common method क्या है पहले जहां से text को select करना है वहां पर left click करो left click करने के बाद mouse को वहां तक घसिटते लेके जाओ वहां तक drag करके लेके जाओ जहां तक select करना चाहते हो और उसके बाद mouse को छोड़ दो left click को भी छोड़ दो तो simply हमारा जो text select होना चाहिए था वो select हो चुका होगा अभी हम देखेंगे how can we delete the selected text बहुत ही simple है selected text को अगर हमें delete करना है तो कैसे करें keyboard का backspace button है उसको भी use कर सकते है keyboard का delete button है उसको भी use कर सकते है तो backspace button या फिर delete button को click करो तो selected text automatically हमारे document से delete हो जाएगे ऑके पर backspace button जो काम कर रहा है delete button भी वही काम कर रहा है तो फिर दोनों buttons को दिया क्यों गया है keyboard में एक भी button देता तो चलता ओके अभी उन दोनो buttons के बीच का difference हम देखेंगे कि backspace button और delete button की बीच difference क्या है अभी मैं backspace button को click कर रहा हूं ध्यान से देखना screen में क्या हो रहा है जब मैंने backspace button को click किया तो क्या हुआ insertion point के left side में जो letter था वो delete हुआ जब हमने backspace button को keyboard का click किया तो insertion point के left side में जो text है उसको delete किया उसने अभी मैं delete button को click कर रहा हूं अभी क्या हुआ जब हमने delete button को click किया तो insertion point के right side में जो letter है उसको उसने delete किया इसका मतलब difference पता चला अगर हम किसी particular single letter या फिर character को delete करना चाहते हैं तो हमारा insertion point जहां पे है उसके left side में अगर हमारा insertion point जहां पे है उसके left side के character को अगर हम delete करना चाहते हैं तो backspace button क्लिक करेंगे और अगर right side के text को delete करना चाहते हैं insertion point के right side में जो text है उसको अगर delete करना चाहते हैं तो delete button को click करेंगे अगर हम insertion point के left side में जो text है उसको delete करना चाहते हैं तो backspace button और insertion point के right side में जो text है उसको delete करना चाहते हैं तो delete button के बीच का difference तो अब तक हमने देखा how can we select the text simple है अपने mouse के pointer को लेके text के beginning में रखो left click करो left click को पकड़ के रखो और उसको drag करो जहां तक select करना है वो गया select delete करना है तो backspace या फिर delete button को click करो insertion point के left side में जो text है उसको अगर delete करना है तो backspace button और insertion point के right side में जो text है उसको अगर delete करना है तो delete button और अगर selected text को delete करना है तो backspace use करो delete use करो सेम तरह से ही काम करता है अभी हम देखेंगे how can we perform drag and drop operation तो यह drag and drop होता क्या है drag मतलब क्या घसिटना drop कर ड्रॉप करना मतलब क्या छोड़ देना घसिट के कहीं और लेके पटक देना उसको बोलते हैं drag and drop तो यहाँ पर इस document के अंदर कोई भी text अगर है suppose यहाँ पर text है M इसको हम select करते हैं जिस भी particular text को हमें drag करके घसिट के लेके कहीं और drop करना है तो सबसे पहला काम हमें वहाँ पर क्या करना पड़ेगा उस particular text को हमें select करना पड़ेगा जैसे कि मैंने यहाँ पर M को select किया है select करने के बाद select कैसे करते हैं बता चुका हूँ select करने के बाद अपने mouse के pointer को लेके उस selected area के उपर रखना है उसके बाद left click को left click button को पकड़के रखना है left button को click करके रखना है और उसके बाद अपने mouse के through उसको घसिट के लेना है तो दे होके जा चुका है अभी मैं अपने माउस के लेप्ट बटन को छोड़ दूँगा तो यह यहां पर आके ड्रॉप हो जाएगा पता चला ड्राइग अंड्रॉप क्या होता है ड्राइग अंड्रॉप मतलब पर्टिकुलर टेक्स्ट को एक जगा से घसिट के लेके कोई दूसरे जगा पर छोड़ना उसको बोलते हैं ड्राइग अंड्रॉप जैसे कि यहां पर टेक्स्ट है तो अगर हमें किसी भी टेक्स्ट को ड्रैक करके किसी दूसरे जगा पर ड्रॉप करना है तो पहले उस टेक्स्ट को हमें क्या करना पड़ेगा सिलेक्ट करने के बार फिर माउस के pointer mouse को उस तरफ move करना है जहां हमें drag करना है और फिर वहाँ पे mouse के left button को छोड़ देना है तो वो जाके वहाँ पे क्या हो जाएगा drop हो जाएगा okay so I think आज के class में हमने जो discuss किया how can we select the text in a document how can we delete the selected text what is the difference between backspace and delete button okay then उसके बार how can we perform drag and drop operation इन के बारे में आज के class में हमने discuss किया so I think आज के class में हमने जो discuss किया आप लोगों को समझ आ चुका होगा अच्छे से so next class में हम discuss करेंगे ऐसे और कुछ topics के बारे में आज के लिए इतना ही thank you